प्रधान मंत्री जी अरक्षन इतना बड़ा मुद्दा इस बार कैसे बन गया आप तो माइक्रोचेप्स और मैनुफैक्ट्रिंग इस पर बात हो इती लेकिन आपको बार बार आम आरक्षन पर बात करते हैं क्यों देखना पड़ रहा है मुझे नहीं करना पड़ रहा है मैं सचेत करना है मेरे सी स्टी ओबी सी अत्ती पिछरे भाई बेहनों को क्योंकि इनको अंधेरे में रख करके यह लोग लूट चला रहे हैं और चुनाव एक ऐसा समय है कि जो सबसे बड़ा संकट आ रहा है उससे देश वाच्छों को मुझे जागरूत करना चाहिए और इसलिए मैं आगरह पुर्वक जनता जनादन को समझा रहा हूँ क्योंकि यह दो चीज़े हो रही है एक भारत के सम्विधान की मुल भावना का हनन हो रहा है सम्विधान की मर्यादाओं को तार तार कर दिया जा रहा है और वो भी अपनी वोट बेंक की राजिनीती के लिए अब मुझे याद है मैंने हाउस में कभी कॉंग्रेस के नेताओं को सुना तो यह कहते थे कि प्येस्चू का प्राइबिटाइशन कर रहे हैं आप तो आप आरक्षन मिटा देना चाहते हैं अब रियालिटी तो है निए गभबाई जी कर रहे हैं लेकिन मेरे सामने आया कि जो लोग इतने बड़े दलीतों के हितेसी अपने आपको कहते हैं आदिवासियों के हितेसी कहते हैं बे हकीकत में उनके घोर दुश्मन हैं इनों ने रातो रात एजुकेशनल इंस्टुशन को माइनोरिटी इंस्टुशन बना दिया माइनोरिटी इंस्टुशन बना दिया तो उन्होंने आरक्षन उसमें खत्म कर दिया अब उनके अधिकार शित्र में नहीं तैंवाइसा एक नियम बदल दिया उन्होंने और उनिवर्सिटी तक को माइनुरिटरी स्टेटेट दिया अब दिल्ली में ही जामिया मेलिया जो इनिवर्सिटी है उसको उन्होंने माहिरोट्री बढ़ाते उसमें सारे आरक्षान खतम हो गए एडिमिशन में भी नहीं नोक्री में भी नहीं और बाद में तो चीज़े उभर करके आई कि करीब करीब दस हजार ऐसी इंस्टिटूशन से जिसको इस प्रक्रार से आरक्षन के जो एस्सी एस्टी ओबीसी का अधिकार था वो पिछले दरवाजे से उसको चीन लिया गया है संविधान की पिट में छोणा भाका दिया है बाबा साहब अंबेड करने जिस सपने से विवस्था खड़ी की थी उसको इन्होंने वोट बेंक के लिए गिर भी रख दिया है तो यह यह चिंता जनक बाते मेरे सामने जब आई तब मुझे लगा कि मेरा दाई तो बनता है कि में देश को अवगव इतने में इनका मैनिफेस्टो आया इस मैनिफेस्टो ने और चौका दिया और इसलिए मैंने पहला मैनिफेस्टो पर देखते ही मेरा पहला कॉमेंट था कि यह मैनिफेस्टो पर मुस्लिम लिग की छबी है तो दो तिन दिन तो उनको लगा कि इसका ज अध्याइश में एक हम खेल कुद में भी माइनोरिटी के लिए कोटा फिर्फिक्स करेंगे आज पंजाब के मेरे बच्चे जो खेल जगत के अंदर बहुत अच्छा कर रहे हैं बंगाल के मिरे नवजवान फुटबॉल में बहुत अच्छा कर रहे हैं उत्तरपदेश के हमार अपनी जवानी उसमें खपा देते हैं दस बारा साल की उमर से लेकर के पच्छाने था यह लोग इतना तपकरते हैं तपते हैं सरी को तपाते हैं खेलाडी ऐसा नहीं बनता है जी आँग और सुबए उन्होंने कहा कि देश में कि अब जो टेंडर होंगे उस टेंडर में भी वे कि माइनोरिटी के लिए आरक्षन करेंगे मतलब यह हुआ कि आज मान लिए कोई कहीं पर बहुत बड़ा महत्वपर्ण ब्रीज बन रहा है उस ब्रीज बहें कौन ब्रीज बनाएगा तो जिसके पास ट्रेक रकॉर्ड है जिसके पास सवाधन है जिसके पास पर्फॉर्म कर सकता है तो उसकी पूरी करता है उसमें competition होती है और competition में जो निकलता है उसको टेंडर मिलता है यह कहते नहीं यह सब बाद में अब मुझे बताएगे अगर इसी प्रकार से सिरफ धर्म के आधार पर कोटा दे जेंगे वो ब्रीज बनेगा लोग मारे जाएंगे तो कौन जिमेवार होगा क्या बोट बेंक के लिए आप आने वाली पीडियों को भी तबाह करना चाहते हैं तो यह ऐसे विशे थे जो कॉंग्रेस ने अपनी बोट बेंक के खातीर बैदान में उतारे तम मेरा कर्तव्य बनता है कि मैं मेरे दलिद भाईयों के अधिकार के लिए लड़ू मेरे आदिवासी भाई बहनों के अधिकार के लिए लड़ू मेरे ओबीसी पिछडी भाई बहनों के अधिकार के लिए लड़ू और इसलिए मैं लड़ाए लड़ र